एक 20 साल की लड़की एंट्रेंस एग्जाम में उनको एक्सपेक्टेड रिजल्ट नहीं आने से बहुत डिस्टर्ब्ड हो गई थी। उसकी यह स्थिति उनके पिताजी ने नोटिस किया और वो लड़की को ऐसा सिचुएशंस को बोल्डली फेस करने के लिए प्रैक्टिकली बताना चाहा। पिताजी ने वो लड़की को किचन में ले गया और स्टोव पर तीन बाउल्स रखकर तीनों में पानी डाला। एक बाउल में आलू, दूसरे में एग्स, तीसरे में कॉफ़ी बीन्स डालने के लिए लड़की को कहा। लड़की को कुछ समझ नहीं आया, फिर भी पिताजी ने जैसा कहा वैसा की। कुछ समय बाद स्टोव बंद कर दी। लड़की ने पिताजी से वो क्या कहना चाहता है पूछी। तब पिताजी आलू का बाउल निकालकर आलू को देखने के लिए कहा। बॉईल होने के बाद आलू में चेंज को नोटिस कराया। बाद में एग्स और कॉफ़ी बीन्स का बाउल्स भी नोटिस कराया। फिर भी लड़की को कुछ भी समझ में नहीं आया। तब पिताजी आलू पहले पत्थर जैसा कड़क था, फिर बॉईल करने के बाद कितना सॉफ्ट हो गया और टच करते ही स्मैश हो गया। एग पहले कड़क नहीं था, टूटने जैसा था, लेकिन बॉईल होने के बाद अंदर से स्ट्रांग हो गया। कॉफ़ी बीन्स बॉईल होने के बाद भी पहले जैसे स्ट्रांग और उनके टेक्सचर में कुछ चेंज नहीं दिखा। बाउल में से कॉफ़ी डिकॉक्शन कप में लेकर पिताजी ने लड़की को दिया। उसका अरोमा से ही लड़की रिलैक्स फील करने लगी। तब पिताजी ने कॉफ़ी बीन्स पहले कड़क था, पत्थर जैसे, बॉईल करने के बाद भी उसमें कुछ बदलाव नहीं, ऊपर से आजू बाजू पानी को भी अपने जैसे बदल डाली। हर कोई अपने लाइफ में अपने लेवल के चैलेंजिंग सिचुएशंस फेस करते ही है, पर जब सिचुएशन फेस करने से हम आलू जैसा स्मैश हो जाना चाहिए या एग जैसे पहले एकदम वीक होते हुए भी सिचुएशन को फेस करने के बाद स्ट्रांग होना चाहिए, या कॉफ़ी बीन्स जैसे पहले से ही स्ट्रांग रहते हुए अपने आजू बाजू एनवायरनमेंट को भी हेल्दी रखना है, हमको ही सेलेक्ट करना है। पिताजी के इन बातों से लड़की वो क्या कहना चाहता है समझ गई। See you again with a new topic in Global Encyclopedia. Till then, take care and have a nice day.